Hi guys, welcome back to my channel with another video. तो यार आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ वापस। मेरा नाम है गर्वित वर्मा, आप देख रहे हैं स्टडी विद गर्वित। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यार कुछ दिनों से मैं इनएक्टिव था, 2-3 दिन से वीडियो नहीं आ पा रही थी, लेकिन अब कंटिन्यू वीडियो आएगी। तो चलिए टॉपिक पे बात करते हैं। तो हमने कल तक का 12 यूनिट कंप्लीट कर दिए थे, ठीक है। इससे पहले हमने इस्लाम धर्म, ईसाई धर्म, पारसी धर्म, वैष्णव धर्म, ये सारे यूनिट्स कंप्लीट कर दिए थे। तो हमारे 12 यूनिट कंप्लीट हो चुके हैं। आज हमारा 13वां यूनिट है, ठीक है। तो 13वां यूनिट हमारा आज है मगध राज्य का उत्कर्ष, ठीक है। मगध राज्य का उत्कर्ष कैसे हुआ था, मगध राज्य क्या था, इस चीज़ के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोगों को पता है कितने 16 महाजनपदों का उदय जो हमने छठा सातवां जो यूनिट था उसमें पढ़ चुके हैं कि 16 जनपदों का जो उदय हुआ था उसमें एक मगध राज्य भी था, ठीक है। मगध राज्य भी था जो सबसे शक्तिशाली महाजनपद हुआ करता था, ठीक है। सबसे शक्तिशाली महाजनपद हुआ करता था मगध, और इसकी राजधानी हुआ करती थी गिरिब्रज या राजगृह, ठीक है, जो पटना, गया पटना बिहार में पड़ता है, ठीक है। तो ये सबसे शक्तिशाली महाजनपद था, इसके बारे में बात करते हैं। तो ये जो महाजनपद था इस पर कई मतलब ऐसे शासक आए, कई वंशों की स्थापना हुई और तभी ये शक्तिशाली बना था, ठीक है। तो ये जो मगध राज्य का उत्कर्ष हुआ, इसका मेन रीज़न क्या था कि इसका उत्कर्ष हुआ क्यों था, ठीक है। तो इसका मेन रीज़न था कि राजनीतिक शक्ति की श्रृंखला, ठीक है। इसका मगध राज्य का उत्कर्ष होने का मुख्य कारण था शक्तिशाली राजनीतिक शक्ति की श्रृंखला। तो यहाँ पर बहुत सारी ऐसी राजनीतिक शक्तियाँ आई थी, बहुत सारे ऐसे वंश आए थे, बहुत सारे ऐसे शासक हुए थे जिनके कारण मगध राज्य का क्या हुआ था, उत्कर्ष हुआ था, ठीक है। तो जो मगध राज्य है, मगध राज्य के सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक कौन था, ठीक है। तो इसके सबसे प्राचीन वंश का जो संस्थापक था वो था बृहद्रथ, ठीक है। इस पर बहुत सारे ऐसे शासक आए, बहुत सारे वंशों की स्थापना हुई थी। जो सबसे प्राचीन वंश था उसका जो संस्थापक था उसका नाम था बृहद्रथ, जिसकी राजधानी हुआ करती थी गिरिब्रज, ठीक है। गिरिब्रज उसकी राजधानी थी। और जो बृहद्रथ था, बृहद्रथ का जो पुत्र था उसका नाम था जरासंध, ठीक है। इसके बारे में आपने सुना होगा। बृहद्रथ का पुत्र कौन था, जरासंध था। ये मगध राज्य में सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक था, ठीक है। मगध राज्य में जो सबसे पहले जो वंश आया था उसका संस्थापक था बृहद्रथ, ठीक है। तो उसके बाद ये जो मगध राज्य है इसमें काफ़ी सारे वंश आते हैं, जिनमें मुख्य रूप से 3-4 वंश आते हैं, जिनमें पहला आता है हर्यक वंश, ठीक है। फिर आता है शिशुनाग वंश, फिर आता है नंद वंश। इनके बारे में अभी एक एक चीज़ टॉपिक क्लियर करेंगे। पहले हर्यक वंश के बारे में थोड़ा सा हाईलाइट देखते हैं, ठीक है। तो हर्यक वंश का जो संस्थापक था वो था बिंबिसार, ठीक है। बिंबिसार संस्थापक था हर्यक वंश का, जो 544 ईस्वी पूर्व जिसने स्थापना करी थी हर्यक वंश की, ठीक है, 544 ईस्वी पूर्व। और ये किसके अनुसार? बौद्ध ग्रंथ, जो बौद्ध ग्रंथ होते हैं ना, बौद्ध ग्रंथों के अनुसार बताया गया कि 544, ठीक है, 544 ईस्वी पूर्व इसने क्या करी थी? हर्यक वंश की स्थापना करी थी बिंबिसार ने, ठीक है। तो जो बिंबिसार का पुत्र था उसका क्या नाम था? अजातशत्रु, ठीक है। क्या नाम था? अजातशत्रु नाम था बिंबिसार के पुत्र का नाम। और उसके बाद आता है उदयन, ठीक है। उदयन नामक बिंबिसार के बाद अजातशत्रु, अजातशत्रु के बाद उदयन नामक शासक आता है, ठीक है। तो उसके बाद शिशुनाग वंश आता है। शिशुनाग वंश में शिशुनाग जो थे, शिशुनाग ने क्या करा था? स्थापना करी थी शिशुनाग वंश की 412 ईस्वी पूर्व, ठीक है, 412 ईस्वी पूर्व शिशुनाग वंश की स्थापना करी थी। शिशुनाग के बाद आते हैं कालाशोक। फिर उसके बाद जो आता है वो आता है हमारा नंदवंश, ठीक है, नंदवंश आता है। नंदवंश के जो संस्थापक हुए उनका नाम था महापद्मानंद। महापद्मानंद के बाद आते हैं घनानंद, ठीक है। तो एक एक करके इन टॉपिकों के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। जो हमारा पहला टॉपिक, उससे पहले मगध राज्य का उत्कर्ष जो हुआ था उसके और भी मुख्य कारण थे। एक तो क्या था, राजनीतिक शक्ति की श्रृंखला थी, ठीक है, राजनीतिक शक्ति की श्रृंखला थी, जो राजनीतिक शक्ति आए थे उनके कारण मगध राज्य का उत्कर्ष हुआ। और भी बहुत सारे ऐसे कारण थे, जैसे भौगोलिक कारणों के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। भौगोलिक कारण क्या थे मगध राज्य के उत्कर्ष होने का? तो भौगोलिक कारणों में आता है मुख्य रूप से लौह अयस्क का भंडार। तो जो मगध राज्य था यहाँ पर क्या थे, लौह अयस्क के बहुत सारे भंडार थे, तभी इसकी उत्पत्ति हुई थी, इसका उत्कर्ष हुआ था, ठीक है। और यहाँ पर दूसरा क्या था, हाथियों की उपलब्धि थी। मतलब जो मगध राज्य था यहाँ पर बहुत सारे हाथी मिलते थे। अब हाथी की किस लिए इंपॉर्टेंट थे, क्योंकि उस टाइम पे राजाओं के टाइम पे बहुत सारे युद्ध वगैरह हुआ करते थे ना, तो उसमें हाथियों की आवश्यकता पड़ती थी उनको, घोड़े, हाथी, सैनिक बहुत सारे ऐसे होते थे ना, तो हाथियों की उपलब्धि के कारण ही यहाँ पर मगध राज्य का क्या हुआ था, उत्कर्ष हुआ था, ठीक है। ये भौगोलिक कारण थे जिनमें दो पॉइंट है, एक है लौह अयस्क का भंडार, दूसरा है हाथियों की उपलब्धि, ठीक है। और जो तीसरा कारण है वो है आर्थिक क्षेत्र, ठीक है। आर्थिक क्षेत्र में क्या था कि ये वाला जो क्षेत्र था मगध राज्य, वो बहुत ही समृद्ध था, ठीक है। समृद्ध क्षेत्र हुआ करता था जिसमें बहुत सारी उपजाऊ भूमि होती थी, ठीक है। यहाँ की जो भूमि होती थी वो क्या थी, उपजाऊ भूमि होती थी। और तीसरा पॉइंट ये था आर्थिक क्षेत्र। आर्थिक क्षेत्र में समृद्ध भूमि थी जिसमें उपजाऊ भूमि हुआ करती थी, मतलब यहाँ पर अनाज वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छा पैदा होता था, ठीक है। जो चौथा है वो है तकनीकी। अब यहाँ पर क्या क्या तकनीकी थी? तकनीकी थी उस टाइम पे शस्त्रों की, ठीक है। यहाँ पर जो शस्त्र होते थे वो शस्त्र चलते थे रथमुशल नाम से, ठीक है। शस्त्र हुआ करते थे रथमुशल नाम से और महाशिला कंटक, ठीक है। महाशिला कंटक और रथमुशल नाम के शस्त्र हुआ करते थे जो राजाओं द्वारा चलाए जाते थे, मतलब इनका उपयोग जो करते थे वो राजा करते थे, ठीक है।
मगध राज्य में, ठीक है। और मगध राज्य में एक और चीज़ है, जो मगध राज्य था ना, मगध राज्य कौन सी जगह पर स्थित था? अब बिहार में तो था, गया पटना, ठीक है, गया पटना बिहार में तो था, लेकिन इसकी जो लोकेशन थी वो थी गंगा तथा सोन नदी के बीच में, ठीक है। अब एक मान लो ऐसे गंगा नदी बह रही है, ठीक है, ये गंगा नदी बह रही है और एक बह रही है सोन नदी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये सोन नदी है, ये गंगा नदी है, एक मान लिया। तो इसके बीच का जो क्षेत्र था, ये वाला जो क्षेत्र था, ये वाला जो क्षेत्र था, तो जो ये वाला क्षेत्र था, ये वाला क्या था, ये मगध राज्य था, ठीक है। ये क्या था, मगध राज्य था। और ये वाली नदियां थी जो, एक गंगा नदी थी, एक थी सोन नदी, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो क्षेत्र पड़ता था उसको बोलते थे मगध राज्य, ठीक है। उसके बाद पहला देखो, तो ये चार भौगोलिक कारण, ये कारण हो गए। पहला राजनीतिक शक्ति की श्रृंखला, फिर हो गई भौगोलिक कारण, आर्थिक क्षेत्र, फिर तकनीकी। इन चारों कारणों के कारण ही मगध राज्य का उत्कर्ष हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं हम जो हर्यक वंश के बारे में बात कर रहे थे उसके बारे में बात करते हैं। देखो जो हर्यक वंश था ना, हर्यक वंश के जो संस्थापक थे, मैं पहले ही बता चुका, बिंबिसार है, ठीक है। बिंबिसार क्या थे, हर्यक वंश के संस्थापक थे, जिनका उपनाम क्या है, श्रेणिक, मतलब बिंबिसार को श्रेणिक भी बोला जाता है, ठीक है। अब हर्यक वंश की जो राजधानी थी वो गिरिव्रज और राजगृह थी। मतलब जो पहले जो बृहद्रथ हुए थे ना, बृहद्रथ, ठीक है, जो सबसे प्राचीन जो शासक थे बृहद्रथ, इनकी राजधानी भी कहाँ थी, गिरिव्रज या राजगृह, ठीक है। तो हर्यक वंश के जो संस्थापक थे बिंबिसार, उन्होंने अपनी राजधानी भी कहाँ बनाई, गिरिव्रज या राजगृह बनाई थी, ठीक है। तो बिंबिसार जो थे ना, बिंबिसार का एक हाथी होता था, प्रिय हाथी था उनका, जिसका नाम था सेयनाग, ठीक है। सेयनाग नामक बिंबिसार का एक प्रिय हाथी होता था और इनका एक राजवैद्य भी था, ठीक है। क्या था, राजवैद्य भी था, जिनका नाम क्या था, जीवक, ठीक है। जीवक नामक एक राजवैद्य भी होता था इनका, ठीक है। जीवक नामक क्या था, राजवैद्य था। एक बार क्या होता है कि महात्मा बुद्ध थोड़े बीमार पड़ जाते हैं, तो बिंबिसार ने राजवैद्य को कहाँ भेज दिया था, महात्मा बुद्ध के पास भेज दिया था, ठीक है। जो जीवक थे वो कहाँ गए थे, महात्मा बुद्ध की सेवा करने के लिए गए थे, ठीक है। महात्मा बुद्ध की सेवा करने के लिए गए थे। तथा एक और राजा हुआ करते थे चंद्रप्रदोक, ठीक है, चंद्रप्रदोक राजा हुआ करते थे, उनको हो गया था पांडुरोग, ठीक है। पांडुरोग नामक एक बीमारी हो गई थी उसको, चंद्रप्रदोक राजा को, जो अवंती राज्य के राजा थे, ठीक है, अवंती राज्य के राजा थे चंद्रप्रदोक, उनको हो गई थी पांडुरोग नामक बीमारी। तो इसीलिए जीवक नामक जो राजवैद्य था बिंबिसार का, वो इनकी बीमारी का इलाज करने के लिए गए थे, ठीक है, अवंती गए थे, ठीक है।
तो जो बिंबिसार है, बिंबिसार के बारे में थोड़ा सा विस्तार और देख लेते हैं। इनके वैवाहिक जीवन संबंध के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। इनका जो वैवाहिक जीवन संबंध हुआ था, इनकी बहुत सारी रानियां भी थी, ठीक है, बहुत सारी रानियां थी इनकी, जिनमें पहली रानी जो इनकी थी वो थी कौशल नरेश प्रसेनजित की बहन, ठीक है। एक कौशल नरेश हुआ करते थे प्रसेनजित, इनकी बहन थी महाकौशला नाम था उनका, ठीक है। क्या नाम था? महाकौशला नाम था। महाकौशला इनकी पहली बीवी थी, ठीक है। उनके बाद इन्होंने एक और विवाह करा जो वैशाली राज्य का जो राजा था चेटक, ठीक है, वैशाली राज्य का जो राजा था चेटक, चेटक की जो पुत्री थी चेल्लना, ठीक है, क्या नाम था उनका? चेल्लना। चेल्लना जो थी वो चेटक की पुत्री थी। इनसे क्या कर लिया था? विवाह कर लिया था बिंबिसार ने। एक और पत्नी थी वो थी मद्र राजकुमारी, जो मद्र राज्य हुआ करता था उनकी राजकुमारी थी शेमा, ठीक है, शेमा करके एक राजकुमारी थी। ये क्या थी? इनकी पत्नी थी। तो बिंबिसार की कुल कितनी पत्नियां हो गई? 3। कौन कौन सी? एक तो महाकौशला होगी प्रसेनजित की बहन, एक हो गई चेल्लना जो चेटक की पुत्री थी, तीसरी हो गई शेमा जो मद्र राजकुमारी थी, ठीक है। तो इस तरीके से हर्यक वंश की शुरुआत हो जाती है बिंबिसार से। तो जो बिंबिसार थे ना, बिंबिसार ने क्या करा था? अंग राज्य को जीता था। अब अंग भी एक महाजनपद था, ठीक है। अंग भी क्या था? एक महाजनपद था, जिसकी राजधानी कहाँ थी? चंपा, ठीक है। चंपा क्या थी? अंग की राजधानी थी, जो कहाँ पड़ता है? भागलपुर, मुंगेर, बिहार में, ठीक है। जो बिंबिसार ने जो अंग राज्य जीता उसकी राजधानी चंपा, जो कहाँ पड़ता है? मुंगेर, बिहार में। अभी सारे महाजनपदों के बारे में बात कर रहे हैं। जो बिंबिसार का जो मगध राज्य है वो भी कहाँ है? बिहार में है। और जो अंग जीता उसने वो भी कहाँ है? बिहार में, ठीक है। अब बिंबिसार की हत्या हो जाती है, ठीक है। बिंबिसार की हत्या हो जाती है, करता कौन है? उसी का पुत्र अजातशत्रु, ठीक है। बिंबिसार का जो पुत्र होता है ना अजातशत्रु, अजातशत्रु क्या कर देता है? बिंबिसार की हत्या कर देता है, मतलब अपने पिता की हत्या कर देता है, ठीक है। और तो इस तरीके से बिंबिसार खत्म हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है अजातशत्रु। अब अजातशत्रु के बारे में देखते हैं। अजातशत्रु कौन था? बिंबिसार का पुत्र था, जिसने अपने पिता की हत्या कर दी। अब अजातशत्रु एक शस्त्र चलाता था जिसका नाम था रथमुशल। अब मैंने बोला ना, रथमुशल और महाशिला कंटक नामक जो शस्त्र मिलते थे उस टाइम पे, तभी मगध राज्य का उत्कर्ष हुआ, एक कारण ये भी था। तो जो रथमुशल था और महाशिला कंटक था वो क्या था? अजातशत्रु चलाता था इसको। ये वाला शस्त्र क्या कौन चलाता था? अजातशत्रु चलाता था, ठीक है। तो अजातशत्रु का उपनाम भी है, अजातशत्रु का उपनाम है कुणिक, ठीक है। अजातशत्रु का उपनाम क्या है? कुणिक।
और इनकी जो पत्नी थी, अजातशत्रु की पत्नी थी, उनका नाम था वाजिरा, ठीक है। क्या नाम था? वाजिरा नाम था अजातशत्रु की पत्नी का नाम। अब ये जो अजातशत्रु थे, अजातशत्रु बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। कौन थे? बौद्ध धर्म के अनुयायी थे अजातशत्रु, ठीक है। और इन्हीं के टाइम पे पहली बौद्ध संगीति हुई थी। अब जब हमने बौद्ध धर्म पढ़ा था उस टाइम पे बहुत सारे संगीतियाँ हुई थी ना बौद्ध धर्म की, तो इनके टाइम पे भी बौद्ध धर्म की संगीतियाँ हुई थी, क्योंकि ये बौद्ध धर्म का क्या था? अनुयायी था, ठीक है। तो अजातशत्रु के टाइम पे जो पहली बौद्ध संगीति हुई थी वो हुई थी राजगृह में, ठीक है। राजगृह में बौद्ध संगीति हुई थी जिसके अध्यक्ष थे महाकश्यप। महाकश्यप नामक व्यक्ति क्या थे? बौद्ध धर्म के, मतलब पहली बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे, ठीक है। और एक चीज़ और, जो हर्यक वंश है ना, हर्यक वंश को क्या कहा जाता है? पितृहंता वंश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पितृहंता वंश, ठीक है, पितृहंता वंश। अब पितृहंता वंश क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस वंश में हर व्यक्ति अपने पिता की क्या कर देता है? हत्या कर देता है। मतलब पिता की हत्या करने वाला वंश पितृहंता वंश कहलाता है, ठीक है। ये बोला जाता था हर्यक वंश। अब ये भी पूछ सकता है कि पितृहंता वंश के नाम से किस वंश को जाना जाता है, तो ऑप्शन में आया रहेगा, क्या आया रहेगा? हर्यक वंश आया रहेगा, तो हर्यक वंश में कर देने का, ठीक है। तो उसके बाद जब अजातशत्रु पहली बौद्ध संगीति करता है इसके टाइम पे राजगृह में, तो अध्यक्ष होते हैं महाकश्यप, ठीक है। अब जो अजातशत्रु होता है एक प्रदेश जीतता है जो होता है वैशाली, ठीक है। वैशाली को क्या कर लेता है वो? जीत लेते हैं। वैशाली को जीतने के बाद तो अपने सेनापति वर्षकार की मदद से क्या कर लेता है? वैशाली को जीत लेता है। अब वैशाली जो था ना, एक वज्जी करके एक राज्य हुआ करता था उस टाइम पे। कौन से नाम से? एक वज्जी करके राज्य हुआ करता था, जो भी कहाँ पड़ता था? बिहार में ही पड़ता था। वज्जी करके भी बिहार में ही पड़ता था, जिसकी वज्जी की राजधानी थी वैशाली, ठीक है। वज्जी नामक महाजनपद था जो 16 जनपदों में से, उसमें से एक था वज्जी करके। वज्जी की राजधानी हुआ करती थी क्या? वैशाली। तो इसने क्या करा था? वैशाली को जीता था। अब ये सारे जो जीते वाले प्रदेश हैं ये कहाँ हैं? वैशाली भी कहाँ है? बिहार में है। मगध भी कहाँ था? बिहार में था। और अंग भी कहाँ था? बिहार में था, ठीक है, जो बिंबिसार ने जीता था। तो उसके बाद अब इसने जीत तो लिया, अब उसके बाद होता क्या है, इसकी हत्या भी हो जाती है, ठीक है। अब इसकी हत्या कैसे होती है? उदयन जो उसका पुत्र था, ठीक है। उदयन कौन था? उदयन जो था, उदयन था अजातशत्रु का पुत्र, ठीक है। अजातशत्रु का पुत्र था उदयन, जो क्या कर देता है? अपने पिता की हत्या कर देता है और खुद गद्दी पर बैठ जाता है, ठीक है। अब उदयन जो व्यक्ति था वो था जैन धर्म का अनुयायी। अब उसका पिता जो अजातशत्रु था वो था बौद्ध धर्म का अनुयायी और ये था जैन धर्म का अनुयायी। अब इसने एक चीज़ की स्थापना करी, ठीक है। उदयन ने क्या करी थी? स्थापना करी, जो था पाटलिपुत्र, ठीक है। पाटलिपुत्र नामक एक जगह की स्थापना करी थी इसने, ठीक है। पाटलिपुत्र नामक एक जगह की स्थापना करी थी।
और जो पाटलिपुत्र था वो पड़ता था गंगा तथा सोन नदी के किनारे, ठीक है। गंगा तथा सोन नदी के किनारे क्या पड़ता था? पाटलिपुत्र नामक जगह पड़ती थी, ठीक है, जिसकी स्थापना करी थी उदयन ने। उसके बाद उदयन के बाद अंतिम शासक जो होता है नागदशक, ठीक है। उदयन के बाद लास्ट शासक होता है हर्यक वंश का, होता है नागदशक। और नागदशक के बारे में कुछ खास है नहीं, तो नागदशक की हत्या हो जाती है, ठीक है। नागदशक की हत्या कौन करता है? शिशुनाग कर देता है, ठीक है। शिशुनाग क्या कर देता है? नागदशक की हत्या कर देता है और खुद बैठ जाता है गद्दी पर और नए वंश की स्थापना करता है जिसको बोला जाता है शिशुनाग वंश, ठीक है। उदयन की हत्या करके शिशुनाग क्या कर देता है? शिशुनाग वंश की स्थापना कर देता है। कहाँ पर? मगध राज्य पर। तो शिशुनाग हो गया शिशुनाग वंश का संस्थापक, जो गद्दी पर कब बैठेगा? 412 बीसी में, ठीक है, मतलब 412 ईसा पूर्व बैठता है गद्दी पर। और उसने अवंती को भी जीता था, ठीक है। अवंती पड़ता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। अवंती, इसकी राजधानी कहाँ थी? महिष्मती, ठीक है। महिष्मती क्या थी इसकी राजधानी थी अवंती की। तो इसने अवंती को भी जीत लिया शिशुनाग ने, ठीक है। और इसने अपनी राजधानी कहाँ बना ली? पाटलिपुत्र। उनकी थी गिरिव्रज, ठीक है। हर्यक वंश की कहाँ थी? गिरिव्रज या राजगृह। इन्होंने बना ली पाटलिपुत्र से वैशाली, ठीक है। पहले पाटलिपुत्र थी, उसके बाद कहाँ बना ली इसने? वैशाली बना ली, ठीक है। जो किसने जीता था? अजातशत्रु ने जीता था वैशाली को, ठीक है। तो वहाँ इसने अपनी राजधानी ट्रांसफर कर दी, ठीक है। अब शिशुनाग के बाद उसका बेटा कालाशोक बैठ जाता है गद्दी पर, ठीक है। कालाशोक बैठता है तो कालाशोक के टाइम पे मेन इंपॉर्टेंट क्या हुआ था? उस टाइम पे हुई थी द्वितीय बौद्ध संगीति। पहली हुई थी अजातशत्रु के टाइम पे, द्वितीय बौद्ध संगीति होती है कालाशोक के टाइम पे, जिसके अध्यक्ष थे सबाकामी, ठीक है। सबाकामी नामक व्यक्ति कौन थे? कालाशोक के टाइम पे जो बौद्ध संगीति हुई द्वितीय, उसके अध्यक्ष थे, ठीक है। अब कालाशोक के बाद जो अंतिम शासक होता है ना शिशुनाग वंश का, ठीक है, कौन से वंश का? शिशुनाग वंश का जो अंतिम शासक होता है वो होता है नंदीवर्धन, ठीक है। नंदीवर्धन होता है अंतिम शासक। अब नंदीवर्धन की हत्या कर देता है कौन? महापद्मानंद, ठीक है। महापद्मानंद नामक व्यक्ति नंदीवर्धन की हत्या करके नंद वंश की स्थापना कर देता है मगध राज्य पर, ठीक है। अब क्या हो गया यहाँ पर? नंद वंश की स्थापना हो गई, ठीक है। कौन करता है? महापद्मानंद, ठीक है। अब महापद्मानंद को कुछ उपाधियाँ होती हैं, ठीक है। इनकी कुछ उपाधियाँ होती हैं, जैसे एकराट, ठीक है, एकराट, भार्गव, सर्वछात्रांतक, ठीक है, सर्वछात्रांतक, एकराट, भार्गव नाम की उपाधियां होती है किसके पास? महापद्मानंद के पास, ठीक है। अब उसके बाद महापद्मानंद के बाद कौन बैठता है? घनानंद, ठीक है। उसका बेटा घनानंद बैठता है राजगद्दी पर नंदवंश के। अब घनानंद क्या होता है? अंतिम शासक होता है, ठीक है। अंतिम शासक दो ही राजा हुए थे नंदवंश के, एक हुए थे महापद्मानंद जिसने स्थापना करी, और अंतिम शासक हुआ था घनानंद, अंतिम शासक था नंदवंश का।
अब इसके समय पर क्या हुआ था, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कर दिया था, ठीक है। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण करा था 326 BC में, ठीक है। 326 BC में, 326 BC में सिकंदर ने क्या करा था, अलेक्जेंडर ने भारत पर आक्रमण करा था। उस टाइम पे किसका शासनकाल चल रहा था भारत पर, वो चल रहा था घनानंद का शासनकाल चल रहा था, ठीक है। तो ये चीज़ें होती है। अब घनानंद के दरबार में एक व्यक्ति और रहते थे मुख्य रूप से, जिनका नाम था चाणक्य, जिसके बारे में आपने सुना है, ठीक है। तो एक बार क्या होता है ना, जो घनानंद होते हैं वो क्या कर देते हैं, चाणक्य की बेइज्जती कर देते हैं, ठीक है। चाणक्य की क्या कर देते हैं, बेइज्जती कर देते हैं। अब चाणक्य की बेइज्जती करने के बाद उसको दरबार से निकाल देता है। कौन, घनानंद क्या कर देता है, बेइज्जती करने के बाद दरबार से निकाल देता है। और चाणक्य को ये क्या लगता है, बहुत बुरा लगता है कि उसकी बेइज्जती करके उसको दरबार से निकाल दिया। तो उसके बाद चाणक्य क्या करते हैं कि उनके अंदर चल रही होती है आग, ठीक है, आग जल रही होती है उनके अंदर। अब वो लेना चाहते हैं प्रतिशोध, घनानंद से वो क्या लेना चाहते हैं, प्रतिशोध लेना चाहते हैं। अब प्रतिशोध लेने के लिए वो जा रहे होते हैं, ठीक है। अब वो सोचते हैं कि कुछ टाइम बाद आऊँगा और इससे प्रतिशोध लूँगा। और जैसे चाणक्य जा रहे होते हैं, जा रहे होते हैं, जा रहे होते हैं ऐसे ही, तो रास्ते में कुछ बच्चे खेलते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। यहाँ पर बहुत ही अच्छी स्टोरी है, सुनना ध्यान से। रास्ते में उसको बहुत सारे बच्चे दिखाई देते हैं, तो उनका एक गेम खेल रहे होते हैं ऐसे ही। तो वो ध्यान से देखा होता है कि उसमें एक बालक बहुत ही चतुर तरीके से, मतलब बहुत चतुर चालाक और बहुत ही फास्ट लड़का था, मतलब जो भी था वो बहुत तेज़ लड़का था और कुछ भी मतलब कर रहा था तो बहुत ही तेज़, मतलब हर एक चीज़ मतलब बहुत ही चालू तरीके से कर रहा था वो। तो उसको देखा था। कुछ टाइम बाद जब उनका खेल थोड़ा ख़त्म हुआ तो चाणक्य ने उस बच्चे को बुला के पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? तो बोलता है मेरा नाम है चंद्रगुप्त, ठीक है, मेरा नाम है चंद्रगुप्त। तो उसके बाद उसको बोलता है कि तुम मेरे साथ चलोगे तो मैं तुम्हें मतलब बहुत सारी शिक्षाएं दूंगा, बहुत सारे ज्ञान सिखाऊंगा, ये सो बोल के मतलब चाणक्य उसको मना लेता है, ठीक है। अब उस टाइम पे चंद्रगुप्त जो होते हैं वो होते हैं सिर्फ 14 साल के, ठीक है, 14 साल के होते हैं और चंद्रगुप्त को लेके अपने साथ चले जाते हैं, ठीक है, अपने साथ लेके चले जाते हैं। और वो चंद्रगुप्त को क्या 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 करते हैं, ट्रेंड करते हैं, उनको बहुत सारा ज्ञान देते हैं, बहुत सारी कलाएँ सिखाते हैं। तो धीरे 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 चंद्रगुप्त जब 17-18 साल के हो जाते हैं तो बहुत बड़े योद्धा बन जाते हैं। उसके बाद वो क्या करते हैं, गुप्त वंश की स्थापना करते हैं, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य, सॉरी मौर्य वंश की स्थापना करते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश की स्थापना करेंगे बाद में। तो मौर्य वंश के बारे में इसके बाद पढ़ेंगे, अभी एक थोड़ा सा बचा है हमारा सिकंदर के बारे में, ठीक है। तो इसके बाद बीच में मैंने बोला था ना, घनानंद के टाइम पे क्या हुआ था, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण करा, तो थोड़ा सा सिकंदर के बारे में देख लेते हैं। फिर उसके बाद हमारा मौर्य वंश आता है। तो मौर्य वंश उसके बाद करेंगे। तो मौर्य वंश में बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, ठीक है। तो देखो ये हमारा 14वां यूनिट है सिकंदर, ठीक है। अब सिकंदर के टाइम पे क्या हुआ था कि 326 बीसी में इसने क्या करा, भारत विजय का कार्य प्रारंभ कर दिया था। मतलब 326 ईस्वी पूर्व इसने भारत पर आक्रमण करने की सोच ली थी और तैयारियां स्टार्ट कर दी थी। अब सिकंदर का जन्म कब हुआ वो देखते हैं। सिकंदर का जन्म हुआ था 359 ईसा पूर्व, मतलब 359 साल पहले इसका जन्म हुआ था। और इनके पिता का नाम था फिलिप, ठीक है। इनके पिता का नाम क्या था, फिलिप था, जो मकदूनिया का शासक था, ठीक है, मकदूनिया का शासक था। और कब बना था, 356 बीसी में मकदूनिया का शासक बना इसका पिता। उसके बाद इनकी जो पत्नी थी उसका नाम था रेक्सोना, ठीक है, रेक्सोना नामक इनकी पत्नी थी। और जो इनके पिता थे फिलिप, इनकी मृत्यु हो जाती है 329 ईस्वी पूर्व, ठीक है, 329 ईस्वी पूर्व इनकी पिता की मृत्यु हो जाती है। और इनकी पत्नी का क्या नाम था, रेक्सोना। और इनका एक प्रिय घोड़ा हुआ करता था, उस प्रिय घोड़े का नाम था बौकेफला, ठीक है, बौकेफला नामक एक प्रिय घोड़ा हुआ करता था। और बौकेफला के नाम पर ही इन्होंने एक नगर की स्थापना करी थी, बौकेफला नगर, ठीक है, जो झेलम नदी के किनारे है। बौकेफला नगर कहाँ है, झेलम नदी के किनारे है, ठीक है। अब जो सिकंदर होते हैं उनका एक सेनापति होता है, ठीक है। सिकंदर का सेनापति होता है सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर कौन होता है, सिकंदर का सेनापति होता है, ठीक है। सेल्यूकस निकेटर सेनापति होता है। और एक जल सेनापति होता है जिसका नाम होता है निर्याकस। सेल्यूकस निकेटर और निर्याकस क्या होते हैं, सिकंदर के सेनापति होते हैं, ठीक है। तो सेल्यूकस निकेटर जो सिकंदर था, सिकंदर ने भारत पर जब आक्रमण करा तो उसके बीच में एक युद्ध हुआ जो बोला जाता है हाइडे स्पीच का युद्ध या झेलम का युद्ध, ठीक है। हाइडे स्पीच का युद्ध या झेलम का युद्ध या बितस्ता का युद्ध भी बोला जाता है इसको, ठीक है। बितस्ता का युद्ध कब हुआ था, ये 326 ईस्वी पूर्व हुआ था। कब हुआ, 326 ईस्वी पूर्व हुआ था, ठीक है। किस किस के बीच में हुआ, सिकंदर तथा पोरस, राजा पोरस के बीच में हुआ था, ठीक है। सिकंदर तथा राजा पोरस के बीच में हुआ था, जिसमें सिकंदर जीत गया था और राजा पोरस हार गया था, ठीक है, राजा पोरस हार गया था। अब पोरस को हराने के बाद <clears throat> वो भारत में और आगे जाने की सोचता है और राज्यों पर वो कब्जा करने के लिए आक्रमण करने की सोचता है। लेकिन उस बीच में आता था एक ब्यास नदी, ठीक है। पश्चिमी तट पर क्या होता था, एक ब्यास नदी पड़ती थी। अब जब वो जा रहे थे, सिकंदर की सेना अब जा रही थी, तो ब्यास नदी के पश्चिमी तट पर पहुंच गए, ठीक है। अब ब्यास नदी के जब वो पश्चिमी तट पर पहुंचे, ईस्ट वाले एरिया पे, ठीक है, सॉरी वेस्ट वाले एरिया पे, वेस्ट वाले एरिया पे जब पश्चिम वाले इलाके पे जब पहुंचते हैं तो उसकी जो सेना थी उसने जो ब्यास नदी थी ना, ये ब्यास नदी के जब वो पश्चिमी तट पर पहुंचे तो यहाँ से पार करने के लिए मना कर दिया, ठीक है।
ब्यास नदी को पार करने के लिए मना कर दिया और सारी सेना वापस लौट गई। इसी कारण सिकंदर और आगे ज़्यादा कुछ नहीं कर पाया। अब कुछ लोग तो गए, उसके सेनापति सेल्यूकस निकेटर वो लोग गए, ठीक है, वो उसके दरबार में भी जाते हैं, तो आगे उनके बारे में बाद में पढ़ेंगे, अभी सिकंदर का चल रहा है, ठीक है। तो सिकंदर जब उसकी सेना ने पार करने से मना करा तो वो क्या हो जाता है, एक साल वहीं आसपास रहता है। फिर उसके बाद जो राज्य जीता था उसने पोरस का, ठीक है, पोरस राजा का जो राज्य जीता था वहाँ एक साल चलता है, वो बैठता है। उसके बाद 325 ईस्वी पूर्व क्या कर देता है, वो भारत से वापसी कर देता है, ठीक है। 325 ईस्वी पूर्व वो भारत से लौटा। ये भी पूछ सकता है कि सिकंदर भारत से वापस कब लौटा, 325 ईस्वी पूर्व लौटा था, ठीक है। और उसकी मृत्यु हो जाती है भारत से लौटने के बाद 2 साल बाद उसकी मृत्यु हो जाती है 323 ईस्वी पूर्व, ठीक है। 323 ईस्वी पूर्व उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। अब सिकंदर के जो गुरु थे ना, उसका नाम था अरस्तु, ठीक है। और इसकी मृत्यु कहाँ हुई, बेबलोना में हुई थी, ठीक है, ये भी नोट करना, बेबलोना में इसकी क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी, ठीक है, सिकंदर की। और इसके गुरु का नाम क्या था, अरस्तु। और अरस्तु के गुरु का नाम क्या था, प्लेटो, ठीक है। प्लेटो के शिष्य अरस्तु, अरस्तु के शिष्य कौन, सिकंदर, ठीक है। तो इस तरीके से सिकंदर के बारे में पूरा हमारा कंप्लीट हो चुका है। हमारे 2 यूनिट आज के भी खत्म हो चुके हैं। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और प्यारा सा कमेंट करके बताना कि क्या आप लोगों को अच्छा लगा। कुछ चीज़ें छूट गई तो आप कमेंट डाउन करके बता सकते हैं क्या चीज़ छूट गई। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, बाकी हम कल पढ़ेंगे मौर्य वंश के बारे में। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, बाकी मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।